आप सभी का फिर से स्वागत करता हूँ एक और सी नए व्लॉग में जैसे कि आप सभी देखी चुके होंगे कि हम एक ट्रेक के अंदर बैठे हुए थे और बहुत ज़्यादा लेट हो गया था पेटरल पंप दिखा तो हम पेटरल पंप पे उतरे और पेटरल पंप के अंदर यहां से फिर यह पेटरल पंप है और हमने यहां पे टेंट लगा है अपना और टेंट के अंदर ही अपने राद गुजारे तो अभी यहां से फिर यह टेंट पैक करके हम चलेंगे प्रयागराज की और प्रयागराज बता दूँ यहां से दोस्तों 20-25 किलमेटर की और देखेंगे मुआक की विव और आप सभी को भी दिखाएंगे तो बने रहे हैं इस ब्लोग में तो ज्यादा लेट ना करते हुए आज की जर्नी शुरू करते हैं तो यह दोस्तों हमारी बैक पैक के हो चुका है तो रोट जल्दी से चलते हैं अभी चलते हैं अभी चलते रोट के पार और वहां से लिफ्ट लेने की कोशिश करते हैं सासून तक और सासून से फिर प्रायागराज के लिए कोशिश करेंगे और प्रायागराज में बता दू यहां से कुछ 20-25 किलोमीटर की दूड़ी पे हैं तो देखते कब तक पहुचते हैं तो यह देखो दोस्तों सामने यह जो पेट्रल पम देख रहे हो आप कल रात को हम वह पेस्टे किये पेट अच्छा नींद आया और पेट्रोल पम से हमने पानी भी भड़ लिया फ्रेश भी हो चुके हैं और अभी हम जा रहें प्रायागराज की और फिलाल तो रोड में हूं और देखता हो कि कोई लिफ्ट मिल जाए तो बहुत बढ़िया होएगा और अभी टाइम में बता दो आ प्रायागराज पहुच जाएंगे फिर वहां पर जाके गंगा सनान करना है और आप सभी को दिखाना भी है कि प्रायागराज कैसा है और गंगे की साइट पर कैसा है और कौनसे कौनसे मंदिर है भूनने की जगा कोशिश करेंगे हर कुछ दिखाने का बाकी देखते कंप्ल चालू करेंगे तो जो भी हो दोस्तों आज की हिचैकिंग यहां से स्टार्ट करते हैं देखते कि कि इतने टाइम में मिल पाता है कोई ट्रक या बस स्वारी कोई ट्रक या टेम्पू या कुछ भी यार कुछ भी मिल जाए अब है अब आज का पैला राइड एक टेम्पू और यहां से जाएंगे पाच किलो मेटर इस टेम्पू से जाएंगे और डोट की व्यू दिखा दू बहुत जादा सुन्दर है दोस्तों मैं दिखा दू आप सभी को यह देखो तो दोस्तों टेम्पू से हमें पाच किलो मेटर की लिफ्ट मिल चुका है और अभी हम यहां पे हैं इस ब्रिच की ऊपर और वो सामने आप देख सकते हो वारानेसी की बोड लगा हुआ है और अभी न अगर इस रोट से जाए हम मतलब इस ब्रिच की ऊपर से जाए तो हमें उधर से फिर उधर जाके फिर यह नीचे से आना पड़ेगा जो की बहुत ज़्यादा घूमना पड़ेगा और एक और ड तुम मैसे जरी में और आप जाए नीचे जाहिए है यहां तक जाएंगे तो जल्दी पहुच जाएंगे को में को हम यह एकिर है अया अधि ang और भाग जाएगा वैसे बहता हो चला एग नीचे तो इसक्रुम le तो दोस्तों अभी हम उपर से आ रहे हैं तो यह दोखो दोस्तों यह है वारानसी का वो बोर्ड जो मैंने आप सभी को उस उपर से दिखाया था और अभी हम यहां पर आ चुके हैं इस नीचे आ चुके हैं मेरे पीछे आप सभी देख सकते हो वारानसी का बोर्ड है और हमें अभी रोड क्रॉस करके उस साइड जाना है और प्रेयागराज उस साइड होगा तो पहले जल्दी से रोड क्रॉस कर लेते हैं तो दोस्तों हम रोड में लिफ्ट के लिए वेटी कर रहे थे कि यह भाया जा रहे थे रोड पे और हमें देख लिए और हमें हम दोनों के एक साथ लिफ्ट दिया और टोटल इन्होंने 24 किलोमेटर के लिफ्ट दिया और हमें यहां पर चोड़ा है संगम पर और यहां पर देख सकते हो दोस्तों हम पहुच चुके संगम में और यहां से हम करेंगे गंगा सनान और दोस्तों यहां का खास बात मैं बता और अभी यहां पर नहां रहा है हर कोई देख सकते हूं और अभी यहां पर हम भी नहाएंगे तो दोस्तों मैंने नहा लिया है और अभी मैं जा रहा हूं मंदिर की तरफ और मुआ से जा के देखेंगे कोई पसाद मिले तो मुआ से खाएंगे और बाकी यह देखो यह देखो दोस्तों चलते चलते एक और भाई मिल गया व्लॉगिंग करते हुए यह भी व्लॉगिंग करें और यह क्या बिना पैसो की घुम रहे हो क्या वही अल इंडिया ट्रावल ट्रावल जिरो मनी यह इनका भी यूटिब चैनल है और इनके जुगा यह दोस्तों एक रवर टाइप है भाई ने देखो क्या जुगाड लगाया है भाई क्या होसला है भाई सब्सक्राइब कहां से आ रहे हुए हैं अच्छा और यहां से कितने किलोमेटर होगा और घर से कब निकले तीन चार दिन होगे और कितना पैसा लगा यहां तक का यहां तक अभी मतक हमारा काम है तेरे बल जीरो रुपे में पहुंच गए यहां पर वाई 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 जीरो रुपे में भाई पहुंच गए यहां पर सही है मानना परेगा ना तो द 200 किलोमेटर पहुच गे ओवीज दीरो रूपीज में सही है अच्छा यह देखो दोस्तों मैं सुभी को दिखा दू एक चीज यह देखो भाई अरे भाई उटकी सभारी अर अर्य देखे रहो ना यह है प्रेयगराज की अनधर और अभी और अभी हम कोशिश करेगे कि इस क्लная की अंदर जाए और देखेंगे कि इस क्ले के अनदर क्या है और आप सभी को भी दिखाएंगे तो बने रहे इस वीडियो के एंड तक आप सभी को बहुत कुछ देखने के लिए मिलेगा किला गुमने के बाद हम जाएंगे मंदिर में और वहां से फिर खाना खाके फिर कई और यानि वारनसी तक की यातरक फिर से सुडू कड़ेंगे और यहां से वारनसी मानके चलिए 120 या 25 किलो मिटर की दूरी पे हैं तो अभी टाइम चल अभी टाइम हो रहा है ग्यारा बस के पच्पन मिंट और कोशिश करेंगे कि एक बज़े तक हम प्रयागराच से निकल जाए वारनसी के और तो मेरे को ना पता ही नहीं था कि किले के अंदर हम घुस नहीं सकते और अंदर की चीज देखने ही सकते तो अभी हम जा रहें मंदिर की और अभी हम आप सभी को दिखा देंगे कि मंदिर कैसा है और कैसे दिखने में हैं और क्या-क्या भी परसाथ मिल रहा है सब कुछ दिखाएंगे बाकी प्रयागराच किला दिखा नहीं पाए तो उसके लिए सौरी क्योंकि हम ही क्या करें वहां पर एंट्री बस आर्मी वाले के लिए हैं और स्टाफों के जो कि दोनों में से हम पुछ नहीं है तो जो भी है हो और यह देख लेगे यह यह एक मंदिरी है और यहां पर एंट्री अट्री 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 अगया थे नाचने लगे चाहिए तो यह देखो दोस्तों यहां पर ना प्रसाद बाटा जा रहा है और इसके लिए ना लगना पड़ेगा और प्रसाद में यहां पर खिजरी मिल्ला है भी और लाइन देख लो और ज्यादा नहीं है लाइन तो हम भी जल्दी से लाइन में लग जाते हैं कि भूब भी लगाया है तो दोस्तों हमने बहुत अब लेट पहुंचे यहां पर प्रशाद खतम हो चुका है और आगे देखते कहां पर मिलता है प्रशाद पर आगे कहां मिलेगा क्या बता यार तो दोस्तों यह था वो हनुमान मंदिर और यहां पर हमें भंडाना तो नहीं मिला और अभी हम अभी भूके बेट चल रहे हैं और देखते कि कहां तक चलते हैं और कोशिश करेंगे कि वारा नसी तक बस लिफ्ट मिल जाए फिर वहां पर जाके फिर वहां पर बंडार रहा खाने की कोशिश करेंगे और अंदर हम जानी पाए हनुमान मंदिर की क्योंकि बाहर जूता खोलके और बैग लेके भी नहीं जा सकते थे इसलिए हम गये नहीं और अब हम फिर से रोट पे आ चुके हैं और यहाँ से हम कोशिछ करेंगे मेंड्रोड जाने का और मैंड्रोड से हम फिर अपना हिचा किग जो कि रहेंगे और मेंडोर्ट से होते हुए हम आज वारानशी तक पाँच जाएंगे जो कि एक सो बीडी सिया पचिस किलो मीटर तो देखते हैं कि अब तक वारानशी तक पाँच पाते हैं तो दोस्तों हमें लिफ्ट मिलनी पहाई एक आड़ो से और अभी हम यहां से जाएंगे 12 नसी देखें कितने किलोमेटर के लिफ्ट मिला है वैसे अंकल जी इन्हों ने हमें लिफ्ट दिया है और अभी हम क्रॉस कर रहे हैं यह ब्रीच और नीचे आप देख रहे हैं यहां से गुजरते हैं और यही कुछ रोड है और दोस्तों मैं बता दू यहां से लिफ्ट लेना बहुत जिया था मुश्किल है और हमें लिफ्ट मिल चुका है तो अंकल जी ने हमें बनारस की रोड तक लेका के ठोड़ा है और यहां से हम फिट से अपना हिचाकिंग स्टार्ट करेंगे और यह वह अंकल जी दोस्तों तो धन्यबाद अ था मैं अंकल जी देने के लिए तो दोस्तों बनारस तक के हमें लिफ्ट मिल चुका था और 120 km के लिफ्ट हमें यह अंकल जी ने दिया है वैसी यह अंकल जी एक हाईकुछ की लॉयर है और थेंक्यू सो मुच अंक्यल जी और दोस्तों अंक्यल जी ने हमें धाबा से खाना यह भी खिलाया है और खाने में क्या ही बताओ भाई बहुत ज्यादा खाना खिला दिया है तो थैंक यू सो मच अंगल जी और यहां से और दोस्तों यहां से मानके चलिए पाथ च्छे किलोमेटर का ही चैकिंग हमारा रह रह रहे है और आज हम स्टेक करेंगे बनारस की जो ग अंकल जी के साथ सफर करने में बहुत ज्यादा मज़ा आया क्यूंकि उनसे हमें बहुत ज्यादा ग्यान मिला उनका कार्ड है यह जो मैं डिस्किप्शन पर दे दूंगा बाकि अगर आपको कुछ भी हेल्प चाहिए लौकी थ्रू तो अंकल जी से एक बार कंसर्ण कर सकते हो डिस्किप्शन पर मैं पूरी डिटल्स दे दूंगा तो दोस्तों अभी मैं वारनेसी पहुच चुका हूं और अभी मैं जा रहा हूं घाट के पास पिलाल तो पहुच कि यहां पर आपको हर तरफ दुकान और दुकानी देखने के लिए मिल जाएगा कपड़े की दुकान कपड़े की दुकान बस हर तरफ कपड़े की दुकान और होटेल तो दोस्तों मैं गंगगट पौच चुका हूं और अभी को दिखा देता हूं यहां पर भी आरती चालू होने ही वाला है आप जाएंगे आप जाएंगे आप जाएंगे आप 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 आप